हाई एवरिवन आज की सिस्तन में आप सभी का स्वागत हैं आज की इस वीडियो में जहारखन TGTA के लिए जो न्यूकती की परिकिरिया चल रही है उसी में हम लोग एक इंपोर्टेंट नोटीस पर चर्चा करेंगे जैसा कि आपको पता होगा सुप्रीम कोड के नोटीस के ब ट्रचा बेञें लेकिन बहुत सारे चातर थे क्योंकी यह निवोकती की परिकिरिया प्रारम हो अब बहुत साले के बाद 6-7 सालों के बाद तो बहुत सारे चात्रों को पता भी नहीं चल पाया था इस लिए इसको घ्यान में रखते हुए JCC के दवरा आज एक बहुत ही महत्पूर्ण नोटिस जारी किया गया है कि जो छात्र जिनका रोल नंबर लिस्ट में है जिनका रिजल्ट जारी हुआ था पिछले साल से लेकर अभी तक उसमें गर रोल नंबर उनका है और उनका डोकुमेंट फिरिफिकेशन नहीं हो पाया है उनका फिर से डोकुमेंट फिरिफिकेशन का ये अंति मौका होगा हमने भी बहुत सारे छात्रों का यहाँ पर कंप्लेंड भी किया गया था कि सर की अब हम क्या करें कैसे करें जैसे से भी कॉंटेक्ट भी किये थे थे हमने बोला भी ता कि सारे छात्रों को मौका दिया गय लेकिन एक चीज और धियान रखना है कि अब स्वाल उड़ता है क्या सारे सब्जेक्ट को हुआ पर बुलाया गया है जितने भी candidate का result जारी हुआ तो इसका उतर होगा नहीं कुछ specific जो subject है उनको बुलाया गया है और कुछ specific subject को छोड़ दिया गया है अब क्यों किया गया है ऐसा चलिए हम लोग जानते हैं देखिए आपर JSS के द्वारा ये notice जारी किया गया है JSS ने notice जारी करके ये कहा है कि जो इनके द्वारा result जारी हुआ सुप्रीम कोट के निर्देश के बाद 11 October 2022 या उसके बाद जिन छात्रों का वेबसाइट पर अनुकरमांक जारी हुआ और उनका document verification नहीं हुआ मतलब कि वो अनुपस्थित अभियर थे अब अनुपस्थित बहुत सारे कारणों की वज़े से हो सकता है तो specific कारण नहीं है कि नहीं हमको पता ही नहीं चल पाया मतलब कि वे सारे candidate जिनका role number है और किसी भी कारण वस वो document verification नहीं करा पाए उन सभी को मौका दिया गया है लेकिन इन में कुछ विसयों को छोड़ कर क्योंकि JCC में देखिएगा TGT में बहुत सारे subject थे तो कि या सारे subject के छातरों को बुलाया गया है तो इसका उतर होका नहीं तो किन-किन subject को नहीं बुलाया गया है उसको भी mention है और किन subject को बुलाया गया है उनको भी mention किया गया है जैसे कि देखिए कि आपर हो सब्जेक्ट फोठा, गुंडारी, पंच परग्या, संथाली, ओरिया, पूर्माली, खड़िया और कोमर्स बाकी तो सारा रिजिनल लेंग्वेज जार्खन का और ये कोमर्स लेकिन स्पेस्विक है मतलब कि इन सारे छातर अगर अनुपस्ते भी थे तो इनको नहीं बुलाया गया है मतलब कि इन विसायों को छोड़ कर बाकी के जितने भी अन्य विसाय के सब्जेक्ट के जिनका रोल नमर जारी हुआ और वो डोकुमेंट विरिविकेशन में सामील नहीं हो पाएं उनको बुलाया गया है कब 12 अप्रिल 2023 को अब स्वाल पूरताई कि बाकी के कौन-कौन सब्जेक्ट हैं मतलब कि इन सारे छात्रों को बुलाया गया है जो अनुपस्थित हैं डोकुमेंट विरिविकेशन में रिजल्ट आया लेकिन वो डोकुमेंट विरिविकेशन की परकेरिया में सामिल नहीं हो पाया थे इन सब्जेक्ट के सात्रों को बुलाया गया है इनको नहीं बुलाया गया है बहुत सारे छात्रों के मन में स्वाल उठेगा कि सर की मेरे साथ इतना गलत क्यों कर रहा है JCC कि हम लोग को नहीं बुला रहा है इनको बुला रहा है तेखें यहां पर number of seat पर भी depend करता है, vacancy पर भी depend करता है अब यहां पर अनुमान लगा कि इस अधार पर बोल सकते हैं जैसे सी उसके regarding हैं पर कुछ बोला नहीं किया है कि हम इनी को बुलाएंगे इनको नहीं बुलाएंगे, तो एक अनुमान लगा सकते हैं कि हो सकता है कि इन सारे candidate जो post है वो भेकेंडर भी रहें, जितने भी number of candidate का जो document verification वह वो परियाप्त नहीं था इसलिए इनको बुलाया जा रहा है, इनका हो सकता है, परियाप्त हो गया है तो इसलिए इनको नहीं बुलाया जा रहा है और ये note हमेशा कर लीजिएगा, ये अंतिम मौका है और ये 12 अप्रिल 2023 को बुलाया गया है अपने साथ जितने भी educational qualification है, कोई reservation का certificate या फिर कोई भी other subject है सभी को लेके जाएगा, 10, 12th का, graduation का, इसके लावा additional जो degree है, जैसे की B.Ed, A.M.Ed, P.G. तो उनको भी लेके जाएगा, जिससे की कोई अस्वीधा आपको document verification के समय न हो एक चीज़ और यहाँ पर धियान रखिएगा, कि इन चातरों को जो बुलाया गया है document verification के लिए, उनके लिए धियान रखिएगा कि last chance है अब कुछ दिन पहले भी हमने discuss किया था, कि JCC जो है, ये एक से दो महिनों में ये 2016 की जो परकिरिया है भरती की, उसको पूरा complete करने वाली है और इसमें करीब 9000 से जादा चातरों को यहाँ पर result या फिर उनको नौकरी दिया जा रहा है, TGT के अंतरगत और 4500 मतलब कि करीब अभी तक जितने भी छातरों का result आया है, final result तो अभी अप्रील है, तो अप्रील में करीब 4500 की लगभग और मैं में करीब 4500 मतलब कि अप्रील और मैं तक पूरा करके 2016 की परकिरिया को पूरा complete कर लिया जाएगा अब नया जो TGT है, high school के लिए नया वेकेंसी जो है, मई या फिर जून तक जारी हो सकता है क्योंकि बहुत सारे छातर जो है, पुछ रहे थे सर की नया TGT कब आएगा, ये तो चलिए 6-7 सल पहले जो वेकेंसी जारी हुआ है, उसकी परकिरिया चल रही है बहुत अच्छी बात है, लेकिन नया के लिए किया, उनके लिए भी बहुत ही जल जो है वेकेंसी जारी किया जाएगा इसको देखीगा, बहुत सारे छातर इसमें अब ये भी पूछेंगे, अधिकतर जो प्रस्निया पर आता था कुछ चातरों का सर की, मेरा तो इतना मांक्स आया था, मेरा रोल नमर है या फिर नहीं है मेरे सब्जेक्ट का, कैसे पता चलेगा पता चलने के लिए आपको पता होगा, कि JSC का जो website है, JSC के website, JSC.nick.in पर जाएगा notice section में तो यही पर आपको result मिलेगा, अपना-पना जो subject है, उसको जरूर देखिएगा, और उसी के धार पर वहाँ पर लेके जाईएगा आप यहाँ पर देखिएगा, तो JSC जो है, यह notice जारी किया है, और जितने भी छात्र, जिनका roll number है, वो जरूर आप छात्र उसमें सामिल होईएगा, डोकुमेंट फिरिविगेशन के लिए पर सारा notice विगरा जारी किया गया है, इस सारा list आप देख सकते हैं, उसी से समन्दीत है, तो यह finally, जो important notice था, उसके बारे में हमने पुरा चर्चा कर लिया है, इसमें अभी भी कियात रोगा, अगर कोई doubt होगा, तो comment करके हमें जरूर बताइएगा, next वीडियो में जरूर इसको सामिल करेंगे, और इसके अलाबा, जो छात्र आने वाले जो नया TGT वेकेंसी है, आपको पता होगा, PGT की वेकेंसी जारी कर दिया गया है, TGT वेकेंसी के लिए जो छात्र अभी तक हमारे जो live classes से उसमें नहीं जुड़े हैं, जहां पर आपको live class, offline class के जैसा, recording class, notes, test, सारे चीज़े उपलब्द कराई जाती है, हमारे एक ही application स्वरूप learning app पर, और जो छात्र अभी तक नहीं जुड़े हैं, जल से जल क्वाले से जोईन कर लें, अभी बहुत ही कम फिस्स में आपको सारी संपुन तयारी कराई जाएगी, अभी जो है, नया बैच जो है प्रारम हो रहा है, 5 अप्रील से, 5 अप्रील से, और इसमें आपको general paper हो गया, commerce, economics, history and civics, geography, हिंदी literature, mathematics and physics के और अन्य जो विसे हैं, उनके classes आपको complete कराये जाएगे, आप दोनों paper जोईन कर सकते हैं, दोनों paper अगर PGT का जोईन करते हैं, तो वही करीब अभी 7800 के लगभग पढ़ रहा है आपको, PGT के लिए जोईन करते है तो करीब ही आपका 7000 के लगभू पढ़ रहा है, उसी तरह अगर सिर्फ general paper करते हैं, तो 2500, और JETT अगर दोनो paper करते हैं, तो 5900, 125 या 628, अगर सिर्फ आप कोई एक ही 125 या 628 भी जोईन करना चाहते हैं, तो वो भी आप minimum fees पर जोईन कर सकते हैं, courses जोईन करने के लिए हैं अप्लिकेशन है, स्वरूप learning app, जिसे आप वो Google Play Store से डाउनलोड करना है, और वही पर store में जाकर courses आप purchase कर सकते हैं, या फिर इसकी पर जो number दिख रहा है, उस पर भी आप contact करके आप अपना admission ले सकते हैं, और जितने भी छातर हैं, पहले ही हम बता चुके हैं, कि भले ही ज 2016-17 की vacancy है, 2023 में नौकरी दी जाएगी, लेकिन अंत में नौकरी तो मिला कम से कम, और माल लीजे आपका, अगर हम उस समय भी तैयारी, माल लीजे, वो सारी छातर जो 2017 में तैयारी नहीं कियें, कि नहीं जारकर्णे में तो ऐसे ही vacancy आती रहती है, तैयारी करने का कोई ना उधर करें, अभी vacancy आने का परतिक्षा कर रहे हैं, अभी जो vacancy आ चुकी है, तो आप भी परतिक्षा न करें, कि नहीं, इस बार ये होगा, वोगा, तैकि ये, जो चीजे जहां पर गलत है, उसको आपको सपोर्ट करना ही है, हमें भी करना है, आपको भी करना है, लेकि अचला कि हमारा ही रीजल्ड नहों, तो ये बहुत ही खराबात होगे, हमें हर तरह से सहयोग भी करना है, छात्र के साथ, जो भी इसमें सामिल है, जो भी गलत हो रहा है, उसके अगेंस्ट में भी हमको विरोध भी करना है, और साथ ही अपनी पढ़ाई भी जारी रखनी है, ये चीज़े हमेंसा सुरूल ले से लिएकर अंग तक चलिएगा, क्योंकि हारकन में कब वेकेंसी आएगी, कब कैंसील होगा, कब रिजल्ट आएगा, कब नौकरी मिलेगी, ये कोई अता पता नहीं रहता है, लेकिन जब आता है, तो नियुक्ति की परिकरिया को पूरा करत तो इसमें आपका दो पेपर होते हैं, जेनरल पेपर का और आपका एक सब्जक के स्पेस पेक, जेनरल पेपर में अलक्सेम वीडियो बनाए हुए हैं, और आने वले कुछ दिनों में नए सिलेबस के अधार पर हम वीडियो जरूर बनाएंगे, और साथ ही इसमें हम लोग पेपर टू के लिए जो बिभिन्स विसय हैं, हमारे यहां बहुत सारे सब्जक की क्लासिस चल रहे हैं, और आने वले दिनों में कुछ और नए विसयों की भी क्लासिस परारम होगी, पांच अपिल से जो है नया बैच परारम हो रहा है, तो जो छात रभी तक नहीं जवाइ थैंक यू ब्रीबन